नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है chandan poddar और बात करते हैं आज की top business news की। सबसे पहली न्यूज़ आई मुकेश अंबानी के Reliance Retail से। जी हाँ, Reliance Retail और बियानी के जो Future Group है, इनके बीच में जो 3.4 बिलियन डॉलर की डील होने वाली थी उस पर Supreme Court ने स्टे लगा दिया है, होल्ड लगा दिया कि अब ये डील नहीं होगी। अब पूरा का पूरा माजरा क्या है मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली में Future Group की डील साइन हुई थी अमेजॉन के साथ। अमेजॉन ने Future Group के साथ क्या डील साइन की थी कि अमेजॉन जो है Future Group की जो अनलिस्टेड फर्म है जैसे फ्यूचर कूपन्स, उसको जो है बाय करेगा और उसके पास ये राइट होगा कि अगले 3 से 10 सालों के समय में वो कभी भी Future Group को परचेज कर सकता है। ऐसा कहना है अमेजॉन का कि उसकी डील साइन हुई थी किसके साथ, Future Group के साथ। लेकिन कोविड आ गया। कोविड आने की वजह से हुआ क्या, Future Group जो है कैश क्रंच में चला गया और पिछले 4 क्वार्टर से लगातार जो है वो लॉसेस रिपोर्ट कर रहा है। और Future Group का ये कहना है कि उसकी जितनी भी फर्म्स हैं वो इस मेन फर्म पे डिपेंड करती हैं जो इस समय कैश क्रंच फेस कर रही है। तो Future Group ने क्या किया, एक डील साइन कर ली अंबानी के Reliance Retail के साथ 3.4 बिलियन डॉलर की कि 24,713 करोड़ रुपए में लगभग जो है Future Group को Reliance Retail जो है परचेज कर लेगा। अब यहाँ पर अमेजॉन को दिक्कत क्यों हो रही है? अमेजॉन को इसलिए दिक्कत हो रही है कि भाई अमेजॉन जो है वो भी इंडिया के अंदर प्राइमरी प्लेयर बनना चाहता है रिटेल मार्केट के अंदर, और उसका प्लान है 6.5 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करने का इंडियन रिटेल सेगमेंट के अंदर, और मुकेश अंबानी भी उसी रास्ते पे है। और Future Group जो है वो बीच में बहुत ज्यादा मैटर करता है, क्योंकि अगर Reliance Retail को Future Group मिल जाता है तो माना जा रहा है कि ऑलमोस्ट इंडिया में उसकी जो प्रेजेंस है वो डबल हो जाती है, तो उसके लिए डील इसलिए बहुत ज्यादा मैटर करती है। उधर अमेजॉन जो है क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग टक्कर देना चाहता है Reliance Retail को, वो उसको आगे नहीं बढ़ने देना चाहता, तो वो चाहता है कि किसी भी तरीके से ये डील मुकेश अंबानी के Reliance Retail के साथ मेटलाइज ना हो। एक्चुअली उसे प्रॉब्लम Future Group के साथ नहीं, उसे प्रॉब्लम है कि ये डील मुकेश अंबानी के साथ क्यों हो रही है। अब इसके लिए last year Singapore arbitration court से वो स्टे ले भी आया था, फिर उसके बाद Future Group ने उसे मानने से मना कर दिया। फिर उसके बाद ये केस गया दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर। दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर सिंगल जज की बेंच ने बोला कि भैया ये डील नहीं हो सकती। फिर ये डबल जज की बेंच पे गया, उन्होंने बोला कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, डील हो सकती है। अब उसके बाद जो है अमेजॉन ने Supreme Court में अपील फाइल कर दी और फाइनली Supreme Court ने जो है टाइम बीइंग इस डील के ऊपर स्टे लगा दिया है कि ये डील जो है वो नहीं हो सकती। हिंदुस्तान के बड़े-बड़े लॉयर जो है इस केस पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इवन अगर मैं आपको बताऊं Future Group की तरफ से जो है हरीश साल्वे जो है रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो देखते हैं क्या होता है। अगली न्यूज क्या है, Petrol और डीजल के प्राइसेस ये कमी नहीं होने का नाम ले रहे हैं। अब ऐसा क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, क्या फर्क पड़ता है भाई नहीं कम हो रहे तो? फर्क ये पड़ता है क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर जो प्राइसेस हैं पिछले 3 हफ्तों में पाँच डॉलर प्रति बैरल जो है वो कम हो चुके हैं, लेकिन हिंदुस्तान की मार्केट में वो कम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं।
और इसका मतलब यह है कि जो इतनी भी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं आपकी, भारत पेट्रोलियम, हिंदुस्तान पेट्रोलियम, दबा के इसके अंदर मार्जिन जो है क्रिएट कर रही हैं। और आपको पता है इनकी गवर्नमेंट होल्डिंग्स बहुत अच्छी हैं, ये डिविडेंड फॉर्म में अच्छा खासा इनकम जो है गवर्नमेंट को ट्रांसफर करती हैं। तो माना जा रहा है कि ऐसा ही इस बार कुछ देखने को मिलेगा। तो अगर शॉर्ट टर्म के अंदर डिविडेंड इनकम देखनी है तो इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि ऑयल प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में तो कम होने ही होने, और इनकी मुझे नीयत लग नहीं रही है कहीं से भी ये प्राइसेस कम करेंगे, तो अच्छे मार्जिन से रिपोर्ट कर सकते हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा जो रिटेल प्राइसेस होते हैं Petrol के वो किन फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं। एक तो क्रूड ऑयल जो हमें पता ही होता है, इसके अलावा फॉरेन एक्सचेंज रेट क्या चल रहा है, इंटरनेशनल प्राइसेस क्या चल रहे हैं प्राइस एंड Petrol के, और सबसे बड़ी चीज़ ये जो ओ एम सीज हैं that is oil marketing companies, ये अपना कितना मार्जिन रखना चाहती हैं। इसके बाद बड़े दिनों बाद न्यूज़ आई होटल इंडस्ट्री से इन्वेस्टमेंट की, तो सोचा आप लोगों को बता दें। वैसे तो होटल इंडस्ट्री, एविएशन इंडस्ट्री पूरी की पूरी ठप पड़ी है, लेकिन हिल्टन जो कि 102 साल पुराना इंटरनेशनल ब्रांड है, वो हिंदुस्तान के अंदर 12 मेगा प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये ऑलरेडी दो पार्टनरशिप्स करने की इसने कोशिश करी डीएलएफ के साथ और ओबराय होटल्स के साथ, और ये दोनों फेल हो गए। पहले ओबराय होटल्स के साथ 2004 से 2007 में फेल हुई, फिर 2007 में डीएलएफ के साथ फेल हुई। अब ये 12 मेगा प्रोजेक्ट जो है अपने लॉन्च करने की प्लानिंग कर रहे हैं इंडिया में, और इंडिया में अपनी प्रेजेंस को बढ़ाना चाहता है, जिसमें एक ये फ्लैगशिप होटल लाना चाहता है जिसके अंदर थाउजेंड्स ऑफ रूम हो, बैंकेट हॉल हो, कॉन्फ्रेंस रूम हो, मल्टीपल सर्विस ऑफरिंग्स हो। ऐसा जो है ये न्यू दिल्ली या मुंबई में कहीं पर ऐसा इस तरह का प्रोजेक्ट लाना चाहते हैं जो सबसे बड़ा इनका फ्लैगशिप प्रोजेक्ट हो सकता है। उसी के साथ साथ जो लेमन ट्री होटल्स हैं, पातु केसवानी जो उसके फाउंडर हैं, उन्होंने कहा कि इंडिया के अंदर जो है देखो ऐसी दो ही मार्केट्स हैं जहाँ इस तरीके के फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स जो हैं आप पूरे एब्जॉर्ब कर सकते हो। एक है दिल्ली एनसीआर और एक दूसरा है मुंबई। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, वहाँ लैंड कॉस्ट बहुत हाई है, तो आपकी जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो ओवरऑल बहुत ज़्यादा हो जाती है, फिर उसके हिसाब से चीज़ों को मैनेज कर पाना बहुत मुश्किल है। देखिए इंडिया के अंदर ये कॉन्सेप्ट जो है इतना भी फेमस नहीं है, लेकिन अगर यूएसए, यूके और जापान वगैरह में बात करें तो ये बहुत इस तरह का देखने को मिलता है जहाँ पर ऐसे ऐसे बड़े बड़े होटल्स हैं, थाउजेंड्स ऑफ रूम्स होते हैं, उसके अंदर बैंकेट हॉल्स होते हैं, कॉन्फ्रेंस रूम्स, शॉपिंग सेंटर्स होते हैं अंदर ही। तो इंडिया में ये सब चीज़ें देखने को थोड़ी सी कम मिलती हैं, ठीक है, कोई एक आध आपको प्रोजेक्ट देखने को मिलेगा, लेकिन विदेशों में ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा प्रिवेलिंग है। और हिल्टन जो है अब उसी तरह का प्रोजेक्ट इंडिया में ला रहा है, और इवन लेमन ट्रीज का भी खुद का मुंबई एयरपोर्ट के आसपास कुछ मिलता जुलता प्रोजेक्ट चल रहा है। एक हज़ार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट से वो एक होटल बना रहे हैं जिसके कि मुंबई एयरपोर्ट के आसपास होगा, मिलियन स्क्वायर फुट के अंदर ये फैला होगा और माना जा रहा है अगले दो साल के अंदर ये कंप्लीट हो सकता है। तो अच्छी चीज़ है, होटल इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट हो रही है, मतलब कहीं ना कहीं फ्यूचर के अंदर इनको लगता है इंडस्ट्री रिवाइव हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ आई जॉनसन एंड जॉनसन से। ये वैक्सीन वालों ने भी अपना सही खेल तमाशा मचा रखा है। इन्होंने सिंगल डोज वैक्सीन के लिए इंडिया से अप्रूवल मांगा है। और एक अभी तक बस एक चीज़ क्लियर नहीं है, जैसे फाइजर और मॉडर्ना ये इंडिया में अपनी इसलिए सप्लाई नहीं दे रहे हैं अभी तक, क्योंकि इनका कहना है कि भैया आप हमको जो साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर लोगों को ये वैक्सीन लगी फाइजर या मॉडर्ना, तो साइड इफेक्ट की वजह से जो अगर कोई क्लेम करता है हमारे ऊपर, कोई लीगल केस करता है, तो उससे आप हमें रिलीफ दो, तभी जो है हम आपको अपनी वैक्सीन देंगे। इसको बोला जाता है इंडेमनिटी लेना, मतलब हमें प्रोटेक्ट करो उस लॉस से जो हमें हो सकता है, किस लॉस से, अगर किसी ने लीगल एक्शन ले लिया। तो अभी ये क्लियर नहीं है कि जे एन जे ने भी इस तरीके का कोई क्लॉज रखा है, वैसे माना जा रहा है नहीं रखा होगा। फाइजर एंड मॉडर्ना जो है वो अपनी वैक्सीन्स को इंडिया में लाने के लिए डिस्कशन कर रहे हैं कि उन्हें इस तरह का इंडेमनिटी क्लॉज चाहिए, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि ये जो इंडेमनिटी रिलीफ है इनको नहीं दिया जाएगा क्योंकि इनकी ऑलरेडी ऑर्डर बुक फुल हो चुकी है। इसके ऊपर मैं एक बड़ी जल्दी वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर मैं आप बना पाया। 2023 तक ये कंपनी अपने ऑर्डर पूरे कर चुकी है, मतलब इतना इनके पास ज़बरदस्त डिमांड है और बहुत कम क्वांटिटी अगर इनको ये अप्रूवल दे भी दिया जाता है, इंडेमनिटी हम दे भी देते हैं कि ठीक है आपके ऊपर कोई लीगल केस होगा तो आपको कंपनसेशन नहीं देना होगा, तो भी ऐसा नहीं है कि फाइजर और मॉडर्ना बहुत बड़ी क्वांटिटी में इंडिया को वैक्सीन देने के लिए तैयार है। तो इसीलिए जो गवर्नमेंट है इनको ये रिलीफ देना नहीं चाहती। इसके बाद अगली news I reserve bank of India से, वो अपनी डिजिटल करेंसी जो है लॉन्च कर सकता है जिसको सीबीडीसी बोला जाएगा, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी। इसका मॉडल इस साल के एंड तक जो है हमें देखने को मिल सकता है और ये बिटकॉइन की तरह वर्चुअल करेंसी नहीं होगा, प्राइवेट करेंसी नहीं होगा, ये पूरा का पूरा एक जुडिशरी, मैं कहूँ लीगल बैंकिंग सिस्टम की तरह होगा। जो आपके हाथ में करेंसी नोट्स होते हैं समझ लीजिए वही जो है डिजिटल फॉर्म के अंदर हो जाएंगे। जैसे पहले शेयर सर्टिफिकेट होते थे, अब वो डीमैट अकाउंट में होगा, इसी तरीके से आप मान के चल सकते हैं। और ये कंपैरेटिवली बहुत सेफ होंगे और ये नहीं है कि सिर्फ इंडिया प्लान कर रहा है, वर्ल्ड वाइड बहुत सारे जो सेंट्रल बैंक्स हैं इसके ऊपर काम कर रहे हैं और वो अपनी करेंसी को डिजिटल करेंसी में कन्वर्ट करना चाहते हैं। लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, कहीं पूरा बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स ना हो जाए, सब कोई काफ़ी सारे फैक्टर्स देखने को मिल सकते हैं। तो इस पर अभी बहुत चर्चाएं चल रही हैं और सब कुछ सही रहता है तो इस साल के एंड तक जो है हमें इसके ऊपर कोई मॉडल देखने को मिल सकता है। तो ये थी आज की top business news. कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और पीपीटी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। जय श्री श्याम।